Haryana की पूर्व शिक्षा मंत्री और झज्जर हलके की Congress विधायक geetabukal झज्जर अनाज मंडी में बाजरे की फसल खरीद का मुआयना करने पहुंची, जहां उन्होंने प्रदेश की अनाज मंडियों में किसानों को उनकी फसल का भुगतान समय पर न होने का सरकार पर आरोप लगाया। उन्होंने कहा है कि डिप्टी सी एम dushyantchautala ने Haryana में किसानों को उनकी फसलों का भुगतान मंडी में फसल आने के अड़तालीस घंटे के भीतर ही किए जाने की बात कही थी, लेकिन ऐसा हुआ नहीं।
किसानों को जो है कोई भी फसल का आ, ना तो सही ढंग से दाम मिला। अब ये सरकार दावे कर रही थी कि बहत्तर घंटे के अंदर अंदर हम किसान के खाते में पैसा डालने का काम करेंगे। तेईस सौ पचास रुपये खरीद जो है वो बाजरे की बताई गई है। और फिर डिप्टी सी एम की हम स्टेटमेंट सुन रहे थे, उन्होंने कहा कि अड़तालीस घंटे के अंदर अंदर किसानों को, यहाँ पर जितने भी किसान मिले हैं या आड़ती मिले हैं, सबने कहा है जी आज तक भी हमारे पास कटने के बाद और हमारी फसल यहाँ डलने के बाद जो है उसका हमें हमारे खाते में उसका पैसा नहीं आया। दूसरा, झज्जर की अनाज मंडी में हमारे धर्म कांटा नहीं है, इनको बाहर जाना पड़ता है। एक हम उस चीज़ को भी चाहते हैं कि झज्जर डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर की मंडी है, इसका संज्ञान लें, नया शेड बने, धर्म कांटा बने, पीने के पानी की सुविधा हो और साथ ही साथ में निकासी की सुविधा हो, जिससे कि मंडी में एक अच्छा वातावरण भी बने और किसान भी यहाँ पर आए और उसके साथ किसी प्रकार का कोई अन्याय ना हो।
भुक्कल ने कहा कि बेमौसमी बरसात की वजह से पूरे Haryana में किसानों की बाजरे व धान की फसल तैयार होने के बाद खेत में ही बिछ गई। उन्हें उम्मीद थी कि सरकार इस बाबत कदम उठाते हुए उनकी बर्बाद फसलों की स्पेशल गिरदावरी कराकर उन्हें उचित मुआवजा देगी, लेकिन ऐसा नहीं हुआ, जिसका परिणाम ये हुआ कि किसानों को जहां बर्बाद फसलों का अपने खेत में नुकसान उठाना पड़ा, वहीं कुछ ऐसे भी किसान हैं जिनकी फसल मंडी में पहुंच गई, लेकिन यहां भी बरसात से उनकी फसल टीन शेड की जर्जर हालत होने की वजह से खराब हो गई।
देखिए, ये हमारा हमारा एक तो विधानसभा का सत्र जब रहेगा, शायद विंटर सेशन आएगा, उसके बाद हमारा बजट सत्र रहेगा। उसमें आदरणीय चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा जी जो पूर्व मुख्यमंत्री हमारे लीडर ऑफ अपोजिशन है, उनके नेतृत्व में हम लोग इस बात को एडजर्नमेंट मोशन, काम रोको प्रस्ताव लेकर आएंगे, एक ध्यान आकर्षण प्रस्ताव लेकर आएंगे, एक काम रोको प्रस्ताव लेकर आएंगे कि किसानों के साथ इतना ज़्यादा अन्याय क्यों किया जा रहा है, क्या कारण है किसान लगातार धरने प्रदर्शन कर रहा है, आड़ती धरने प्रदर्शन कर रही है, सरकार उनकी बातों पर जो है ध्यान नहीं दे रही है। एम एस पी का कानून बनना चाहिए। अब आप कह रहे हैं कि आप फसलों के दाम, आप एम एस पी और उनकी भावांतर भरपाई योजना के तहत जो डिफरेंस होगा उसको आप देने का काम करेंगे। सबसे बड़ी बात तो है जो किसान फसल बो रहा है, खेतों से उसका पानी निकला नहीं, तो आपने मोटरों की और पाइप की इतनी ज़्यादा व्यवस्था क्यों नहीं की? क्यों आपने डीजल का पैसा सही समय पर क्यों नहीं दिया? बिजली के कनेक्शन आपने क्यों नहीं दिए? क्या कारण है? हम लगातार दिन में कम से कम, मैं खुद स्वयं पचास पचास फ़ोन करती हूँ इस बारे में कि कहीं पर मोटर जो है वो बिजली की कमी, ड्रिप होने की वजह से वो बार बार मोटर जल रही है, इंजन कहीं नहीं मिल रहे। तो किसानों ने अपने खुद ट्रैक्टरों से ले जा ले जाकर इंजन लगाकर न केवल खेतों में इस समय पानी भरा। आप ठीक कह रहे हैं कि गेहूं की बिजाई और अगली जो बिजाई है उस पर भी बहुत ज़्यादा दिक्कत आएगी और ये जो खड़ा बाजरा खराब हुआ है तो मैं समझती हूँ ये तो बहुत डबल मार हमारे अन्नदाता पर किसान हुई है। और जो फसल कट के मंडियों में आ गई थी, सरकार ने पूरी तरह से उसकी पहले से व्यवस्था नहीं की। खड़ी हुई फसल जो है यहाँ पर तैयार फसल में उल्ली लग गई, बदबू आ रही है, जहाँ भी जाएगी तो उससे भारी नुकसान होगा।
भुक्कल ने यह भी कहा कि सरकार को अपने भुगतान के वादे पर ध्यान रखना चाहिए और झज्जर ही नहीं बल्कि Haryana की जिन मंडियों में टीन शेड जर्जर हालत में हो चुके हैं उन्हें तुरंत ही बदलवाना चाहिए। झज्जर से दिनेश मेहरा, पंजाब केसरी टीवी।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।